हम एनेवल टिस्वां स्ट्रेटि कर रहे थे प्रिवेश वीडियो में हमने इसके एपिठीलियर टिशू, कनेक्टिव टिशू और मस्कुलर टिशू को ग्रेफले स्टेटि कर लिया था तो आज की इस वीडियो में हम study करेंगे nervous tissues Nervous tissues special type के tissues होते हैं जो कि हमारी body में control and coordination के लिए responsible होते हैं हमारी body में किसी organ को किसी another organ के साथ में coordinate करवाते हैं इसके लावा किसी organ को atmosphere के साथ में coordinate करवाते हैं और यह हमारी body में जो endocrine glands हैं उनके साथ में मिलकर के long time तक भी body को control करते हैं तो आए study करते हैं इसकी general properties It is a compound tissue कैसे हैं यह compound tissue है तो जहां पर compound tissue अगया इसका मतलब है कि यह different type of cells से मिलकर के बने होते हैं It is a compound tissue and is formed of four type of cells Four type की cells से मिलकर के बने होते हैं Out of which neurons are most important type of cells तो इसमें बेंच जो cells होती है वो neuron होती है और neuron ही वो cell होती है जो impulse को conduct करती है उनका transportation करती है किसी organ से लेकर के हमारे central nervous system यानि कि brain और spinal cord तक supply करने का काम करती है और वहां से जो भी message आता है उनको वापस target organ तक supply करने का काम करती है It forms brain, spinal cord and nerves हम कह सकते हैं कि हमारा brain nerve tissues का बना हुआ एक complicated structure होता है हमारा spinal cord nerve tissues का बना होता है हमारी जो nerves होती है जो brain और spinal cord से निकलती है वो भी nerve tissues का ही part होती है These have the power of excitation and conduction of nerve impulse तो यह जो nervous tissues है इनके पास में excitation का या जो nerve impulse होते हैं उनको conduction का power होता है किस तरह से यह करते हैं उसको हम अभी diagram के through state करेंगे तो composition देखते हैं जैसा कि हम उपर state कर चुके हैं कि यह different type of cells similar करके बना होता है तो four type of cells कौन कौन सी है इसकी first आती है इसकी important cells neurons से और हम इसको nervous cell भी बोल सकते हैं तो neuron हमने cell biology में भी पढ़ा था कि neuron's longest cells होते हैं सबसे लंबी cells होते हैं जिसकी length है 90 cm to 1 meter तक हो सकते हैं यह जो nervous system होता है उसकी structure and functional unit होते हैं तो जो भी message आते हैं atmosphere से muscles के तुरू यह उनको ratio करती हैं और फिर central nervous system तक supply करने का काम करती है और central nervous system से जो भी information आती है उसको target organ तक supply करने का काम करती है तो neurons nervous cells neuron is the longest cell of body about 1 meter and is structural and functional unit of nervous system it is the communication unit of nervous system as it can receive and conduct the nerve impulse to various parts of the body it is formed of two parts तो यह जो neurons होती है इसकी दो पार्ट होते हैं तो दोनों पार्ट की हम diagram के तुरू state करेंगे और कैसे इसकी functioning होती है उसको भी हम state करेंगे देखे यह हमारे पास में diagram है एक nervous cell का इसकी यहां पर एक पार्ट हम इसका देखें तो यह है इसका साइटोन जो की स्टार से इस्ट्रिक्चर दिख रही है इसको बोलते हैं हम साइटोन या सैल गोर्डी यहां पर लेवलिंग के लिए है इसकी सेलोडी इसको हम साइटॉन भी बोल सकते हैं और साइटॉन आगे यहन की यहाँ से अगर बीच में से देखें तो यह अपने पेरिफरल डीजन में से ब्राउंस्ट हो जाता है तो ऐसकुछ इस начала के ब्राउंस्टी इसके अंदर निकले वी रहती है तो ये branches को हम कहते हैं dendroids, dendroids सी वो structure होती है जो की different organs सी message को receive करने का काम करते हैं और बीच में यहाँ पर ये इसका cytoplasm होता है, nucleus आपको diagram में साब दिख रखा है, तो well observed nucleus होता है, nucleus के चारूर cytoplasma है लेकिन इसके cytoplasm को हम कहते हैं neuroplasm, इसका cytoplasm कहलता है neuroplasm और इस neuroplasm के अंदर रहे कुछ granules होते हैं, जिनको हम initial granules बोल सकते हैं और इनिशल granules से इनको endoplasmic reticulum के समान माना गया है, क्योंकि इनिशल granules से protein synthesis का काम करते हैं तो हम समझ सकते हैं कि इसमें बहुत सरी endoplasmic reticulum या initial granules present होते हैं जो protein synthesis के लिए responsible होते हैं अब यह जो cytone है या cell body है, इस cell body से एक dendroids ऐसा निकलता है, जो कि बहुत लंबा होता है तो हम इसको भी dendroids मान सकते हैं, तो यह लंबा जो dendroids है, हम इसको क्या गएंगे, axon यह axon आगे यानि कि दूसरी nerve को या फिर जो central nervous system है, वहां तक उस impulse को केरी करने का काम करती है देखे, मैं बता देता हूं आपको यहाँ dendroids ने information को receive किया, यहाँ say message को receive किया, cell body में आने से पहले यहाँ पर कुछ special fibers होते हैं, उनकी help से एक यह, जो message है, वो एक impulse में convert हो जाता है, और उस impulse को हम कहेंगे, electric impulse, यानि कि एक electric form के अंदर यह message convert हो गया अब यह electric impulse, एक्जोन से होता हुआ, यहाँ से एक्जोन से होता हुआ जाएगा, और एक्जोन भी final, आगी चल करके कुछ branch structure में convert हो जाती है, जिसको हम terminal end कहते हैं, यहाँ पर leveling के गई है, इसका एक्जोन terminal तो यहाँ तेजी इसकी जो speed है, वो तेजी से है, ठीक है, तो यानि कि यहाँ से impulse electric form है, तो बिजली के जैसे speed है इसकी, और यह यहाँ पर जो इसकी terminal part है, इस terminal part के ऊपर कुछ vesicles present होते हैं, इसका terminal part है, वो कुछ यह से फूला हुआ है, यहाँ पर कुछ इस तरह की structure है, यहाँ पर कुछ इस तरह की structure है, इनको हम बोलते हैं, synaptic vesicles, इन synaptic vesicles में कुछ special chemicals present होते हैं, उन chemicals को हम कहते हैं, neurotransmitter, अब यह neurotransmitter करते क्या हैं, देखें, यहाँ पर, मालिया central nervous system नहीं आये, तो यहाँ पर कोई another cell या दूसरी neuron हो सकती है, तो यह जो impulse आये हैं, इसके तुरू जो impulse है, उस impulse को क्या करेगा, यह इस दूसरी नरों को transfer करेगा, तो यहाँ पर जो transportation है, वो किस form में होगा, वो chemical के form में होगा, message आया, वो किस form में है, electric impulse के form में है, लेकिन वो convert किस में होगा, chemical में, तो those substance which are found in snaptic vesicle of neuron and they convert electric impulse into chemical impulse are called neurotransmitters, जा हम बोल सकते हैं कि neurotransmitter ऐसे chemical substance होते हैं, जो snaptic knob में present होते हैं और यह electric impulse को chemical impulse में convert करके, दूसरी nervous cell को transfer कर देते हैं, अब यह जो exon है, इसके हम स्टेड़ी करें हैं, तो exon एक cylindrical shape में structure होती है, यह सिधी भी हो सकती है, मुड़ी भी हो सकती है, कैसे भी हो सकती है, लेकिन यह एक cylindrical shape में structure होती है, और इसकी जो plasma membrane होती है, exon के, उसको बोलते हैं, एक्जो लेमा, एक्जो लेमा के ऊपर कुछ special cells होती है, जिसको हम बोलते हैं, माइलिन सीथ, तो swan cell, एक्जो लेमा, एक्जो लेमा के ऊपर swan cell, और swan cell के ऊपर माइलिन सीथ, यह माइलिन सीथ यहां से impulse को बहारने ही निकलने देती है, तो कभी कभार क्या होता है कि impulse को इतना तेजी से मेजना पड़ता है, कि उसको डिरेक्ट जम्प करवा करके ट्रांसपर किया जाता है, यहां से यह इस एक्जोन से होता हो नहीं जाएगा, बलकि यहां से ऐसे तो जम्प करता होगा मेजसे जाएगा, जहां माइलिन सीथ एपसेंट है, उस जगह को हम कहते हैं, नोड ओफ रेंड वियर, जो कि impulse की जम्पिंग के लिए रेस्पोंसिवल होता है, इंपल्स को तेजी से पहुंचाने के लिए रेस्पोंसिवल होता है, तो मुझे लगता है, निरोन का स्ट्रेक्शर आपको समझ में आ गया होगा, अब हम आगे चलते हैं, तो इसका निरोन के पार्ट है, पहला साइटोन है, सैल बोडी, इट इस नुक्लिएटेट पार्ट निरोन वो जे ग्रेनुल साइटो प्लाजम इस काल्ट निरो प्लाजम एड फाइन थ्रेट काल्ट निरो फैब्रेस, पूरे कंडेक्शन ओफ नर्व इंपल्स, निरो फैब्रेस के तुरू कंडेक्ट होता है, और यार रिचिक ग्रेनुल से या निशल ग्रेनुल से फोर प्रोटीन सिंतेसिस, तो मैंने बोला था कि जो निशल ग्रेनुल से होते हैं वो रफ एंडो प्लाजम इडिक ग्रेटिक ग्रेटिक ग्रेट के जैसे होता है और प्रोटीन सिंतेसिस के लिए रेस्पोंसिवल होते हैं, तो प्रोटॉप्लाजमिक है, यह मालिया, यहां पर हमने देखा कि यह क्या है, यहजाइ शैल गु रीस है, तो सेल गुदी से इसही आर्येज्जन होने वाले निकलने वाले इसके दो मग यहाँ से एक बार माद हो गया। यह देंुल होता है। और दूसरा कौन सा हो गया एक्जोन हो गया तो दिखी यहां पर इन दोनों का ही डिफ्रेंस दे रखा है यह एक्जोन इसमें नंबर कैसे हैं आलवीज सिंगल होता है और डेंडरों बहुत सब्सक्राइब होता है इसके लब देखो डेखेंडिका साइसे कर और फैरिक्ष्य कृष्य को अग्यों बहुति नुक्स के लिद्ल देखेंड वहीं और नतजानी होता है और यह फंक्शन देको न्रव इंपल्स अवब साइटों नियुक्र इंपल्स को तो यहां पर electric impulse बनेगा, electric impulse से exon के terminant end की हो जाएगा और वहां पर chemical impulse में neurotransmitter के द्वारा convert हो जाएगा और यह देखो, conduct the nerve impulse towards the cytone, तो यहां पर माले गोई muscular tissue है, वहां से impulse को यह क्या करेगा, gain करेगा और cytone को देगा तो cytone में आने से बेले यह जो fibrils होते हैं, neurofibrils उनकी help से यह chemical, electric impulse में convert हो जाते हैं अब यहां पर देखे हमने इसकी first cell है, उसको study कर लिया है और वो है neuron, neuron के बारे में एक चीज़ और बताता हूँ आपको, कि यह दू टैप की होती है, neuron से एक तू होती है, सेंसरी नर्व, एक तू होती है, सेंसरी नर्व और एक होती है, motor नर्व, sensory नर्व क्या करती है, किसी organ से impulse को receive करेगी और receive करके उसको देगी central nervous system तक, हम बोल सकते हैं कि यह brain या फिर spinal cord की ओर चलती है, message को organ से brain की ओर देगी, यह motor नर्व ब्रेन या spinal cord से collect करेगी और वहाँ से जो भी target organ है, उस target organ तक उसको supply करने का काम करेगी, तो दो टाइब की nerve, sensory nerve and motor nerve, sensory nerve organ to central nervous system and motor nerve, central nervous system to target organ, अब दूसरी हमारे पास में जो cell आती है, वो है neuroglia, यह second number की cell है, यह cells किसी होती है, यह एक joint करने का काम करता है, यह packaging का काम करता है, हमारे brain के अंदर यह present होती है, हमारे spinal cord के अंदर present होती है, nerve में present होती है, तो यह nutrition supply करने का काम करती है, और phagocytic nature की भी होती है, और packaging का काम करती है, connect का काम करती है, है तो दीज आर नों रॉन नर्वास इरेगूलर सेल्स ब्रेजन बेटम गैंगिलिया गैंगिलिया का मतलब होता है जो बहुत सरी नर्वस चल्स उती है उनका उच्छा होता है उनको बोलते हैं गैंगियोन गेंगलियून एंड रेटिना ओप आई इस एक्ट एज पैकिंग सेल्स बिट्विन दे नियूरोंस के बीच में पैकेजिंग का कम कर रहा है इस आल्सो प्रोवाइड नूटिशन टू दे नियूरोंस एंड आल्सो एक्ट एज फैगोसाइट इसका मतलब है कि जर्म्स को नियूरोंसिक्रेटरी सेल्स एकी नियूरोंसिक्रेटरी सेल्स से इस्पेशल टैप की सेल्स होती है चुकि हमारे सेंट्रल नर्वस सिस्टम में एक पार्ट होता है जिसको बोलते है है हाइपोथलेमस और हाइपोथलेमस इनी सेल्स के थूप हॉर्मोन सिक्रेट करवाता है पिट्रेट्रेट्रेट्रेट्रेट्रेट्रेट्रेट्रेट्रेट्रेट्रेट्रेट्रेट्रेट्रेट्रेट्रेट्रेट्रेट्रेट्रेट्रेट्रेट्रेट्रेट्रेट्रेट्रेट्रेट्रेट्रेट्रेट्रेट्रेट्रेट्रेट्रेट्रेट्रेट्रेट्रेट्रेट्रे सिक्रेट करने के लिए स्टिमिलेट करता है या फिर होर्मोन को रोकने के लिए कम अमाउंट में सिक्रेट करने के लिए स्टिमिलेट करता रहता है तो यह काम मास्टरों मास्टर क्लेंट के नाम से कौन जना जाता है हाइपो थेलेमस और हाइपो थेलेमस के पास में नियूरो सिक्रेटरी सेल्स होती है जिन से ये दो हॉर्मोन रिलीज करता है एक होता है रिलीजिंग हार्मोन और दूसरे होता है इनहीबीटरी हार्मोन तो रिलीजिंग हार्मोन क्या करेगा इस पिट्रिटरी ग्लेंट को हॉर्मोन सिक्रेट करने के लिए स्टिमूलेट जबकि जो inhibitory हर्मोन होता है वो तो प्रिट्रेट्रेट्रेट्रेट्रेट्रेट्रेट्रेट्रेट्रेट्रेट्रेट्रेट्रेट्रेट्रेट्रेट्रेट्रेट्रेट्रेट्रेट्रेट्रेट्रेट्रेट्रेट्रेट्रेट्रेट्रेट्रेट्रेट्रेट्रेट्रेट्रेट्र ने थार एक्षिन करना इस्टार्ट कर दिया तो इस विस्टाइब गी सल्सोती है यह नियूरो सिक्रेटरी सेल्स जो भी नियूरो होर्मोन्स बनाती है इसकी लास्ट सेल आती है हमारे पासमें आपेंडायमल सेल्स से एपिथीलियम जो टिश्यू होते हैं उनमें भी शिलेटीड जो क्यूबूइडल या कुलुपनर एपिथीलियम की सेल्स होती है और यह हमारा जो नर्वस सिस्टम है उसमें सीसे फरा हुआ रहता है सेब्सानल पुड तो यह ग्रेयन करने में इसको फॉर वने में यह सेल्स है तो अपनिमर सेल्स और और सीलिटीड क्योग दल सेंसे विचे लाइस थैर क्याविटीज और प्रेंड इन्ड्च यह इन और सेटल प्रेजेंट इन देयर्स केविटीज तो जो केविटीज है वहाँ पर यह सी एस एफ को मुझ करवाने के लिए रेस्पॉंसिवल होती है अब यहाँ पर देखें कुछ रिमेंबर पॉइंट से इनको में देख लेते हैं साथ में देकि एक जोन इस दे लॉंगेस्ट नर्व प्रोसेस अफ निउरोन अब जानते हैं इसको सेंस्री निउरोन और प्रेजेंट इन दे सेंस ओर्गन सेंस ओर्गन मिन से अपने जैसे नोज है आई है एयर है हमारे स्किन हैं में सब में जो sensory nerve present होती है एन एक्जोन या nerve process is covered by the by one or two seat is called nerve fibers nerve fiber may be medulatate when covered by fatigue medulatory sheath और non medulatate ये दोनों condition में हो सकती है कि जो एक्जोन होती है वो जो myelin seat होती है या medulatate होती है वो भी सकती है और नी भी हो सकती है fatty substance myelin seat होता है myelin seat is a note and an integral part of a neuron तो जरूरी है ये a narrow is formed of large number of narrow fiber surrounded by a communicative tissue sheath age axon at its end swell to form a synaptic knob यहां पर देखे एक चीज में आपको बताना भूल गया यह important भी है देखे यहां से हमने वालिया कोई भी nerve है यह narrow tissue हमने यहां perform कर लिया और यह इसका terminal end आ गया यह इसकी एक जोंस हो गए हमें एक roughly diagram यहां पर मालिया myelin seat है यहां से impulse आया और impulse यहां पर synaptic knob में neurotransmitter ने इसको chemical impulse में convert कर दिया और यहां पर दूसरी nerve cell है और यह मालिया दूसरी nerve cell है और दूसरी nerve cell के यह इसके dendroids हो गए तो इस दोनों nerve cell के बीच में यहां पर जो part जो gap है यहां पर बीच में या ऐसा जग है जहां पर यह जो electric impulse chemical impulse में convert होता है इस process को इनका पास पास में आना कहलता है Snapses तो इसके यह जो space है यहां पर दोनों nerve के बीच में उसको बोलते हैं हम Snaps तो यह जो Snaps होता है यही वो जगह होती है जहां पर एक chemical impulse को वो सरी एक electric impulse को chemical impulse के अंदर convert किया जाता है Okay student तो आज हमने animal tissue की नर्व tissue के उपर discuss किया है नेक्स्ट वीडियो में हम कुछ difference वाली वीडियो लेकर की चलेंगे जिनमें जो different tissues हैं उनमें किस तरह की difference होता है उनके उपर discuss करेंगे Thanks आर्स झाम वीडियोग और एक 59, diesen झाम पर nickel